नमस्कार, Mandal News Bulletin में आपका स्वागत है। आइए पेश करते हैं आज के कुछ प्रमुख व मुख्य समाचार। अब तक यदि आपने Mandal News के इस चैनल को लाइक व सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इस चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर कर दें। गत रोज राज्य मंत्रिमंडल द्वारा राज्य में सभी छोटे बड़े दुकानों व आस्थापनाओं के दर्शनी फलक यानी बोर्ड मराठी भाषा में ही अनिवार्य तौर पर लिखे जाने के संदर्भ में निर्णय जारी किया गया था। इसके साथ ही अब राज्य की राजनीति काफी हद तक तपने लगी है, जहां एक ओर इस फैसले के समर्थन व विरोध में आवाजें उठने लगी है, वहीं इस फैसले को लेकर Shivshena व मनसे के बीच श्रेयवाद की लड़ाई भी शुरू हो गई है। जहां एक ओर Shivshena सांसद व प्रवक्ता संजय राउत ने सरकार के इस फैसले का समर्थन करते हुए इसे एक शानदार निर्णय बताया, वहीं मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने इस फैसले के लिए राज्य की महाविकास आघाड़ी सरकार का अभिनंदन करते हुए कहा कि यह मनसे सैनिकों के संघर्ष की सफलता है, अतः किसी और ने इसका श्रेय नहीं लेना चाहिए। उधर व्यापारी संगठनों द्वारा इस फैसले के खिलाफ आवाज उठनी शुरू हो गई है। इसके तहत मुंबई की retail traders federation के अध्यक्ष वीरेंद्र शाह ने इसे व्यापारियों की व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर सरकारी आघात बताया। साथ ही उन्होंने कहा कि मुंबई एक मेट्रोपॉलिटन शहर है, जहां पर अलग अलग भाषाओं में व्यापारी संगठनों व आस्थापनाओं के बोर्ड लगाए जा सकते हैं। हालांकि व्यापारियों द्वारा अपनी दुकानों व आस्थापनाओं पर मराठी भाषा में भी बोर्ड लगाए जाएंगे, लेकिन दुकानों के मुख्य और बड़े बोर्ड पर केवल और केवल मराठी भाषा ही लिखने का फैसला पक्षपातपूर्ण कार्रवाई एवं निर्णय है। साथ ही एमआईएम ने इस फैसले की कुछ हद तक खिल्ली उड़ाई है। एमआईएम के प्रदेशाध्यक्ष व सांसद इम्तियाज जलील ने इस फैसले को लेकर राज्य सरकार से जानना चाहा है कि क्या राज्य में मराठी भाषा में बोर्ड कर दिए जाने से ही राज्य के मराठी युवकों को नौकरियां मिल जाएंगी। विगत 24 घंटे के दौरान अमरावती जिले में कोविड संक्रमित 192 मरीज पाए गए हैं। इसके साथ ही एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या बढ़कर 764 हो गई है। यह पहली बार है जब एक्टिव पॉजिटिव मरीजों की संख्या ने 700 के स्तर को पार किया है। इन एक्टिव पॉजिटिव मरीजों में मनपा क्षेत्र के 588 तथा ग्रामीण क्षेत्र के 176 मरीजों का समावेश है। इसमें से 33 मरीज कोविड अस्पताल में भर्ती हैं। वहीं मनपा क्षेत्र में 562 तथा ग्रामीण क्षेत्र में 169 मरीजों को होम आइसोलेशन में रखा गया है। राहत वाली बात यह भी है कि विगत 24 घंटे के दौरान 64 मरीजों को कोविड मुक्त हो जाने के चलते अस्पताल से डिस्चार्ज दिया गया। बीते 24 घंटे के दौरान जिले में 1511 संदिग्धों के थ्रोट स्वैब सैंपलों की जांच की गई, जिसमें से 12.71% की टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। यह हाल फिलहाल के दिनों के दौरान सर्वाधिक पॉजिटिविटी रेट है। वहीं इस समय कोविड संक्रमित मरीजों के कोविड मुक्त होने का प्रमाण 97.57% है। ध्यान देने वाली बात यह भी है कि विगत कुछ दिनों से रिकवरी रेट में लगातार कमी आ रही है। गत रोज की तरह आज भी अकोला में कोविड संक्रमितों की संख्या में जबरदस्त उछाल देखा गया और बीते 24 घंटे के दौरान अकोला में 284 नए संक्रमित मरीज पाए गए। वहीं अकोला के साथ साथ अब बुल्ढाना में भी संक्रमितों की संख्या में जमकर उछाल आया है, जहां पर आज 188 नए संक्रमित मरीज मिले हैं। साथ ही यवतमाल में 77 तथा वाशिम में 71 संक्रमित मरीज पाए गए हैं। इस तरह से आज समूचे संभाग में 812 कोविड संक्रमित मरीज पाए गए हैं। राहत वाली बात यह भी रही कि बीते 24 घंटे के दौरान संभाग में 157 मरीज कोविड मुक्त हुए, जिनमें अकोला के 35, यवतमाल के 23, बुल्ढाना के 26 तथा वाशिम के 9 मरीजों का समावेश है।
गत रोज जिजाऊ जयंती का औचित्य साधते हुए युवा स्वाभिमान पार्टी के पदाधिकारियों द्वारा राजापेठ रेलवे ओवरब्रिज के ऊपर छत्रपति शिवाजी महाराज के आदमकद पुतले को स्थापित किया गया, जिसके बाद चर्चा चल रही थी कि संभवतः मनपा द्वारा इसे अतिक्रमण का मामला मानते हुए उक्त पुतले को वहां से हटा दिया जाएगा। ऐसे में आज विधायक रवि राणा अपने कई समर्थकों के साथ मनपा मुख्यालय पहुंचे, जहां पर उन्होंने मनपा सभागार में उपायुक्त नरेंद्र वानखड़े सहित मनपा के अधिकारियों के साथ चर्चा की। इस समय उन्होंने बेहद साफ शब्दों में कहा कि छत्रपति शिवाजी महाराज महाराष्ट्र के आराध्य दैवत हैं, अतः कहीं पर भी उनका पुतला स्थापित करने के लिए किसी की पूर्व अनुमति की कोई जरूरत नहीं है। चूंकि अब जिजाऊ जयंती के अवसर पर छत्रपति शिवाजी महाराज के पुतले की राजापेठ रेलवे ओवरब्रिज पर स्थापना हो चुकी है, अतः मनपा प्रशासन को चाहिए कि वह इसे अधिकृत तौर पर मान्यता प्रदान करे, साथ ही इसे लेकर अपनी एनओसी जारी करे। वहीं यदि किसी अन्य विभाग की एनओसी की जरूरत पड़ती है तो वे खुद उस एनओसी को प्राप्त करने हेतु प्रयास करेंगे। इसके अलावा उन्होंने यह भी कहा कि इस संदर्भ में मनपा प्रशासन द्वारा जल्द से जल्द मनपा की विशेष आम सभा बुलाते हुए इस प्रस्ताव को मंजूरी दी जानी चाहिए और यदि किसी ने भी राजापेठ रेलवे ओवरब्रिज पर स्थापित पुतले की ओर टेढ़ी नजर से भी देखा तो उसकी आंखें निकाल ली जाएंगी।
मा जिजाऊ यांच्या जयंतीच्या शुभपर्वावर छत्रपती शिवाजी महाराज यांच्या पुतळ्याचं अनावरण राजापेठ उड्डाणपुलाच्या त्या ठिकाणी झालेलं आहे. सगळे अमरावती शहराचे शिवप्रेमी सगळ्यांनी आपल्या भावना त्या पुतळ्याचं अनावरण करून पुतळा बसून त्या ठिकाणी पुढाकार घेतलेला आहे. त्याचं मी मनापासून अभिनंदन करतो, त्यांचं स्वागत करतो की छत्रपती शिवाजी महाराजांची पुतळा आणि तिथे अनावरण झालं पाहिजे, हे गेल्या 4 वर्षापासून आमची मागणी होती. आणि तो जो ब्रिज आहे, ब्रिजच्या उड्डाणपुलाची जागा आहे, त्याला छत्रपती शिवाजी महाराज चौक या चौकाचं नामकरण सुद्धा झालं पाहिजे, हे सुद्धा आमची अनेक वर्षाची मागणी होती. ती सगळ्या शिवप्रेमींनी मा जिजाऊ जयंतीच्या शुभ अवसरावर जे केलेली आहे त्या संदर्भात या ठिकाणी बैठक लावली आहे. अनेक ठिकाणी या ठिकाणी अधिकारी असो, काही राजकीय लोक असो, तर्कवितर्क चालू होतं की अतिक्रमणाले काढतील, त्या ठिकाणी कारवाई करतील, पण मला असं वाटते छत्रपती शिवाजी महाराज आमचं दैवत आहे आणि त्या दैवताकडे कोणी जर डोळा जरी काढला तर तेवढी त्याची डोळे काढायची ताकद आमच्यामध्ये आहे. म्हणून त्या ठिकाणी आमचं दैवत म्हणून जेव्हा आम्ही त्या ठिकाणी सगळे लोक पूजा करतो, त्या ठिकाणी सगळे लोक आराधना करतो, त्याच पद्धतीनं सगळ्या एनओस्या या ठिकाणी महानगरपालिकेनं दिल्या पाहिजे. ज्या एनओस्या बाहेरून आणायच्या त्या आम्ही आणू आणि ज्या ठिकाणी अनेक आमसभा महानगरपालिकेच्या तातडीनं घेतल्या जातात, Corona मध्ये सुद्धा तातडीनं आमसभा घेण्यात आल्या अनेक विषयावर. मला असं वाटते छत्रपती शिवाजी महाराज महापौरांसाठी, महानगरपालिकेच्या सगळ्या नगरसेवकांसाठी आणि महानगरपालिकेच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांसाठी ते छत्रपती शिवाजी महाराज दैवत आहे. त्याच्यासाठी सुद्धा एक स्पेशल आमसभा हे तातडीनं घेतील आणि त्या आमसभेमध्ये छत्रपती शिवाजी महाराजांचा ठराव घेतील, अशी मी मागणी या आयुक्ताच्या सभागृहामध्ये सगळ्या अधिकाऱ्यांना केली आहे आणि महापौरांना सुद्धा विनंती केलेली आहे पत्राच्या द्वारे आणि फोनवर सुद्धा त्यांच्याशी बोललो आहे. आणि अमरावती शहरामध्ये आदरणीय पालकमंत्री जेव्हा अमरावती शहरामध्ये येतील तेव्हा त्या सगळ्यात आधी राजापेठ फ्लायओव्हरवर छत्रपती शिवाजी महाराजांचे दर्शन घेतील अशी माझी त्यांच्याकडनं अपेक्षा आहे. अमरावती शहराचे महापौर सुद्धा राजापेठ फ्लायओव्हरवर जाऊन छत्रपती शिवाजी महाराजांचे दर्शन घेतील, महापौरांकडनं सुद्धा अपेक्षा आहे, अशी माझी मागणी महानगरपालिकेत अधिकाऱ्यांकडनं आम्ही केलेली आहे. नगरसेवक या त्या ठिकाणी आहे, स्वाभिमानचे कार्यकर्ते आहे, काही शिवप्रेमी सुद्धा सगळे आलेले आहे, म्हणून आमच्या सगळ्यांच्या भावनाची दखल महानगरपालिका घेईल ही हात जोडून त्यांना विनंती करतो.
अगले सप्ताह गुरुवार 20 जनवरी को मनपा की आम सभा आयोजित होने जा रही है। 20 जनवरी की सुबह 11 बजे यह आम सभा मनपा के विश्वरत्न डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर सभागार में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आयोजित की जाएगी, जिसमें मनपा के सभी पदाधिकारी व सदस्य ऑनलाइन तरीके से शामिल होंगे। विगत 1.5 वर्षों से आम सभा का आयोजन कोविड संक्रमण के खतरे को देखते हुए लगभग ऑनलाइन तरीके से ही किया जा रहा था। पश्चात संक्रमण की दूसरी लहर का असर खत्म होने के बाद विगत 2-3 माह से मनपा की आम सभा कोविड प्रतिबंधात्मक नियमों का पालन करते हुए ऑफलाइन होने लगी थी, किंतु इस समय कोविड संक्रमितों की संख्या में एक बार फिर इजाफा होने लगा है और संक्रमण की तीसरी लहर शुरू हो चुकी है। ऐसे में मनपा प्रशासन ने एक बार फिर आम सभा को ऑनलाइन तरीके से आयोजित करने का निर्णय लिया है। शहर में रेलवे स्टेशन से इरविन अस्पताल की ओर जाने वाले रास्ते को बड़े बड़े पत्थरों के सहारे बंद किया गया है, क्योंकि इस मर्क्यूरी टी पॉइंट पर अक्सर ही सड़क हादसे घटित होते रहे हैं, किंतु इसके बावजूद भी कुछ मोटरसाइकिल चालक इन पत्थरों के ऊपर से अपने वाहन निकालकर रास्ता पार करते हैं, जो काफी खतरनाक है। इस वजह से यहाँ कभी भी कोई बड़ी सड़क दुर्घटना घटित हो सकती है। ऐसे में यहाँ पर यातायात पुलिस कर्मचारियों की ड्यूटी भी लगाई जाती है, किंतु गलत ढंग से रास्ता पार करने वालों के खिलाफ किसी भी तरह की कोई कार्रवाई होती दिखाई नहीं देती। आदिवासी बहुल मेलघाट की चिखलदरा तहसील अंतर्गत 17 गांवों में सस्ते सरकारी अनाज की नई राशन दुकानें मंजूर की गई हैं, जिसके लिए आगामी 18 जनवरी तक इच्छुकों से आवेदन करने का आह्वान जिला आपूर्ति अधिकारी कार्यालय द्वारा किया गया है। इसे लेकर इससे पहले भी जाहिरनामा प्रकाशित किया गया था, किंतु परिपूर्ण आवेदन नहीं आने के चलते दोबारा आवेदन की प्रक्रिया चलाई जा रही है, जिसकी अंतिम तिथि 18 जनवरी तय की गई है। पुराना वसंत टॉकीज परिसर स्थित तिरुपति बालाजी मंदिर के स्वर्गद्वार को आज बैकुंठ एकादशी के पावन पर्व के उपलक्ष्य में खोला गया। साथ ही मंदिर परिसर में भगवान तिरुपति बालाजी की प्रतिमा के साथ प्रभात फेरी निकालते हुए बड़ी धूमधाम के साथ भगवान तिरुपति बालाजी व माता लक्ष्मी के विग्रह का पूजन किया गया। प्रतिवर्ष वैकुंठ एकादशी वाले दिन बालाजी मंदिर में भाविक श्रद्धालुओं की जबरदस्त भीड़भाड़ उमड़ती है, किंतु इस वर्ष कोविड प्रतिबंधात्मक नियमों का पालन करते हुए बेहद सीमित श्रद्धालुओं की उपस्थिति में यह पर्व मनाया गया और पूरे विधि विधान के साथ भगवान बालाजी का दर्शन व पूजन किया गया। कल शुक्रवार 14 जनवरी को बड़े धूमधाम के साथ मकर संक्रांति का पर्व मनाया जाएगा, जिसे लेकर आज से ही तैयारियां शुरू हो गई हैं। मकर संक्रांति के पर्व के साथ ही अगले 23 दिनों तक महिलाओं द्वारा हल्दी कुमकुम जैसे कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। इसके तहत हल्दी कुमकुम कार्यक्रमों में शामिल होने वाली महिलाओं द्वारा एक दूसरे को वाण के तौर पर भेंट वस्तुएं प्रदान की जाती हैं। ऐसे में शहर के सभी बाजारों में वाण साहित्य की दुकानें सज गई हैं, जहाँ पर विविध वेराइटियों वाले वाण साहित्य बिक्री हेतु उपलब्ध हैं।
इस समय समूचे देश में युद्ध स्तर पर कोविड की महामारी से बचने हेतु कोविड प्रतिबंधात्मक टीकाकरण करवाया जा रहा है, किंतु इसी टीकाकरण की वजह से नांदगांव पेठ में रहने वाले 58 वर्षीय किसान हरिदास सूर्यभान याउल पर अपना हाथ गंवाने की नौबत आन पड़ी है। पता चला है कि हरिदास याउल ने 23 अप्रैल 2021 को स्वास्थ्य उपकेंद्र में Covid vaccine का पहला टीका लगाया था, तो उनका बायां हाथ काफी हद तक सुन्न हो गया था और जुलाई माह में दूसरा टीका लगाने के साथ ही उनके हाथ की पूरी हलचल बंद हो गई। ऐसे में विगत 8 माह के दौरान उन्होंने अमरावती से लेकर नागपुर तक 8 अलग अलग अस्पतालों में जाकर अपने हाथ का इलाज करवाया, किंतु लाखों रुपए खर्च करने के बाद भी इसका कोई फायदा नहीं हुआ। इस पूरे मामले को लेकर स्वास्थ्य महकमे के अधिकारियों को सूचित किया जा चुका है, किंतु स्वास्थ्य विभाग द्वारा अब तक इस विषय को लेकर कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया गया है। रोहनखेड़ा पर्वतापुर गांव पेड़ी बैरेज में डूबत क्षेत्र अंतर्गत आने के कारण संबंधित गांववासियों का पुनर्वसन किया जाए, इस आशय की मांग को लेकर गांव के संपत्तिधारक गांववासियों ने पुनर्वसन अधिकारियों को एक निवेदन सौंपा। स्पर्धा परीक्षा क्लासेस के संचालकों ने आज जिलाधीश को निवेदन सौंपते हुए मांग की कि स्पर्धा परीक्षा कोचिंग क्लास व मार्गदर्शन केंद्र को 50% विद्यार्थी क्षमता के अनुसार क्लासेस चलाने की अनुमति दी जाए।
अमरावती शहरातील जे सर्व स्पर्धा परीक्षा कोचिंग क्लासेस आहेत त्यांच्या वतीनं आम्ही निवेदन आता दिलेलं आहे की गेल्या 2 वर्षामध्ये कोविडच्या काळामध्ये स्पर्धा परीक्षा होऊ शकलेल्या नव्हत्या, त्या आत्ता सगळ्या प्रस्तावित आहेत. त्यामध्ये अगदी राज्यसेवा परीक्षा आहे, पूर्वपरीक्षा, त्याच्यानंतर कंबाईन ग्रुप बी एक्झाम आहे. त्याच्याशिवाय जी IBPSची जी प्रिलिम झाली त्याची मेन्स आता दुसरा टप्पा आता आहे. त्यामुळे विद्यार्थी सगळे परीक्षेच्या शेवटच्या टप्प्यामध्ये तयारी करतायत. अशावेळी जर कोचिंग क्लासेस बंद राहिले तर विद्यार्थ्यांचं अतोनात नुकसान होणार आहे. त्यांच्या जे निवासी उपजिल्हाधिकारी आहेत त्या सरांनी आम्हाला असं आश्वासन दिलं आहे की आम्ही या शासनाला या पद्धतीचा पाठपुरावा करू आणि तुमच्या विनंतीचा निश्चितपणे विचार करू असं आश्वासन दिलेलं आहे.
फ्रेजरपुरा पुलिस थाना अंतर्गत वडरपुरा परिसर में रहने वाली सुंदरबाई लक्ष्मणराव सावरकर नामक 70 वर्षीय महिला की आज अपने आंगन में गोबर लीपते समय बिजली का कनेक्शन कटे बिजली के खंभे से संपर्क में आने के बाद करंट लगने की वजह से मौत हो गई। जिस समय यह महिला बिजली के खंभे से करंट लगकर चिपकी, उसी समय उसे बचाने के लिए पड़ोस की एक लड़की भी उसके पास पहुंची और यह लड़की भी बिजली के करंट की चपेट में आ गई। यह देखकर पड़ोसियों ने लकड़ी के सहारे उन्हें हटाकर इलाज के लिए जिला सामान्य अस्पताल में भर्ती कराया, किंतु इलाज के दौरान 70 वर्षीय सुंदरबाई सावरकर की मौत हो गई। बिजली का कनेक्शन नहीं रहने के बावजूद इस खंभे में करंट कैसे आया और उससे चिपक कर महिला की मौत कैसे हुई, इस बात को लेकर महावितरण से नाराज परिसरवासियों ने फ्रेजरपुरा पुलिस थाने पहुंचकर थाने का घेराव किया और संबंधित अधिकारियों और कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की। कल देर रात पेट्रोलिंग के दौरान मिली गुप्त सूचना के आधार पर अपराध शाखा की पुलिस की टीम ने अंसार नगर परिसर में छापा मारकर हथियारों की तस्करी कर रहे एक आरोपी को गिरफ्तार कर उसके पास से देसी पिस्तौल, एक मैगजीन, एक एयरगन तथा 2 जिंदा कारतूस बरामद किए। साथ ही शोएब खान उर्फ दिल्ली वाहिद खान नामक आरोपी को हथियारों के साथ गिरफ्तार किया गया, जिसे आगे की कार्रवाई के लिए नागपुरी गेट पुलिस थाने के हवाले किया गया है।
हिंगोली शहर के बियानी नगर परिसर में 30 दिसंबर की दोपहर शिकायतकर्ता अंजलि कल्याणकर नामक महिला अपने घर में अकेली थी और उनके घर के कमरे में दो व्यक्ति हाथ में पिस्तौल लेकर घुसे। महिला तथा छोटे बच्चों के हाथ पर बांधकर महिला के हाथ पर चाकू मारकर घर से सोने चांदी के गहने व नगद रकम लूटकर फरार हो गए थे। इस मामले की जांच करते हुए हिंगोली पुलिस ने दो डकैतों को दो पिस्तौल व जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। साथ ही इस मामले में सोने चांदी के गहने समेत कुल 4.5 लाख रुपए का माल भी बरामद किया गया है। विगत वर्ष फरवरी माह में शारदा नगर परिसर से नयन मुकेश लुनिया नामक 4 वर्षीय बच्चे का उस समय अपहरण कर लिया गया था जब वह अपनी दादी और बहन के साथ खेल रहा था। पश्चात इस मामले की जांच पड़ताल में पता चला कि इस हमले की मास्टरमाइंड नयन लुनिया की दादी ही थी, जिसने अपने कुछ रिश्तेदारों के साथ मिलकर अपहरण की घटना को अंजाम दिया था ताकि लुनिया परिवार से 5 करोड़ रुपए की फिरौती हासिल की जा सके। पकड़े जाने के बाद नयन लुनिया की सौतेली दादी मोनिका उर्फ गुड्डी ने जमानत प्राप्त करने के साथ ही अपने खिलाफ दर्ज अपराध को खारिज करने हेतु नागपुर हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसमें लुनिया परिवार के साथ आपसी समझौता हो जाने के चलते FIR को दर्ज करने की गुहार लगाई गई थी। किंतु अदालत ने इस याचिका को खारिज करते हुए कहा कि किसी बच्चे का अपहरण यह कोई व्यक्तिगत अपराध नहीं है, बल्कि इसे समाज के खिलाफ किया गया अपराध माना जाना चाहिए। ऐसे में आपसी समझौते को आधार मानकर FIR को रद्द नहीं किया जा सकता। इसे अपहरण मामले की मास्टरमाइंड मोनिका लुनिया के लिए जबरदस्त झटका माना जा रहा है। 30 अगस्त 2021 की रात सोनल कॉलोनी परिसर में निखिल प्रकाश घुरडे व अमोल अशोक मिश्राम सहित एक अन्य व्यक्ति पैलेट गन लेकर खड़े थे और इसमें से एक ने रास्ते के किनारे शांतिपूर्ण ढंग से बैठे कुत्ते पर गोली चलाई थी, जिससे वह कुत्ता जगह पर ही मारा गया था। इस समय मौके से गुजर रहे यश पाटके ने इसके लिए आरोपी को फटकार लगाते हुए उन्हें इस बारे में टोका था, जिससे चिढ़कर आरोपियों ने पाटके की छाती पर पैलेट गन सताते हुए उसे गोली मार देने की धमकी दी थी, जिसके चलते पाटके ने गाड़गेनगर थाने में जाकर अपनी रिपोर्ट दर्ज कराई और आरोपियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत अपराध दर्ज किया गया था। पश्चात इस FIR को रद्द कराने हेतु आरोपियों ने हाईकोर्ट में गुहार लगाई, जिसमें कहा गया कि आरोपियों ने बंदूक से गोली नहीं चलाई और फिरियादी युवक घायल भी नहीं हुआ, अतः हत्या के प्रयास को लेकर दर्ज किए गए मामले को रद्द किया जाए। जिस पर सुनवाई करते हुए नागपुर हाईकोर्ट ने कहा कि यदि किसी व्यक्ति के सीने पर उसे जान से मारने के इरादे से बंदूक सटा दी जाती है तो इसे हत्या के प्रयास का ही मामला माना जाना चाहिए। इसमें इससे कोई मतलब नहीं कि पीड़ित व्यक्ति घायल हुआ है अथवा नहीं। इसके साथ ही हाईकोर्ट ने आरोपियों के खिलाफ दर्ज अपराध को खारिज करने से इनकार कर दिया। एक अल्पवयीन लड़की का यौन शोषण करने के बाद उसका अवैध तरीके से गर्भपात कराए जाने का मामला इन दिनों वर्धा जिले में जबरदस्त गूंज रहा है। वहीं जिले के आरवी शहर स्थित जिस नामांकित अस्पताल में 13 वर्षीय लड़की का अवैध तरीके से गर्भपात कराया गया था, उस अस्पताल की इमारत के पीछे स्थित गोबर गैस की टंकी में 11 खोपड़ियां व 54 हड्डियां बरामद हुई है, जिससे समूचे क्षेत्र में जबरदस्त हड़कंप और सनसनी व्याप्त है। इस मामले में अल्पवयीन लड़की का लैंगिक शोषण करने वाले नाबालिग लड़के के माता पिता सहित उसका गर्भपात करने वाली डॉक्टर रेखा कदम को पुलिस ने पहले ही गिरफ्तार कर लिया था। वहीं अब रेखा कदम की सास और नर्स को भी पुलिस द्वारा अपनी हिरासत में लिया गया है। वलगांव पुलिस थाना क्षेत्र के शिराला गांव में प्रदीप गोपालराव मुंदाने नामक व्यक्ति पर कुल्हाड़ी व लोहे की रॉड से हत्या करने के इरादे से कातिलाना हमला किया गया था। इस मामले में जिला व सत्र न्यायालय के न्यायमूर्ति निखिल मेहता की अदालत ने आरोपी अमोल मुरलीधर जौनजाल को 5 वर्ष सश्रम कारावास व योगेश पाखरे को 1 वर्ष सश्रम कारावास की सजा सुनाई है। वहीं एक अन्य आरोपी मुरलीधर जौनजाल को बाइज्जत बरी किया गया है।
बडनेरा पुलिस थाना क्षेत्र के अंजनगांव बारी में जुआ अड्डा शुरू रहने की जानकारी मिलने के बाद पुलिस आयुक्त की विशेष पथक ने छापा मारकर 4 जुआरियों को जुआ खेलते हुए रंगे हाथ गिरफ्तार किया। साथ ही मौके से 7,480 रुपये नकद सहित जुए की सामग्री बरामद की गई। फ्रेजरपुरा पुलिस थाना क्षेत्र के इंद्रशेष बाबा मंदिर के पास मातंगपुरा वडाली निवासी गोपाल अशोक डोंगरे ट्यूशन जाने वाले बच्चों को मॉर्निंग वॉक करने वाले लोगों की महंगी साइकिल चुराया करता था। इसके बारे में जानकारी मिलने पर पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर आरोपी को गिरफ्तार किया है और उसके पास से चोरी की 12 महंगी साइकिलें भी बरामद की गई है। यवतमाल जिले की रालेगांव तहसील अंतर्गत वड़की गांव में एक युवक ने गांव वासियों द्वारा लगातार अपमानित करने और पिटाई करने से परेशान होकर फांसी लगाते हुए आत्महत्या कर ली। मृतक की शिनाख्त भास्कर अजय आडे के तौर पर हुई है, जिसकी सुसाइड नोट के आधार पर पुलिस ने 7 लोगों के खिलाफ अपराध दर्ज किया है।
आप देख रहे थे Mandal News Bulletin. हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल होगी आपसे फिर मुलाकात, तब तक के लिए धन्यवाद।